सो ये गाइस कैसे आप सब लोग? I hope क्या सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइस मेरा नाम है मनीष सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. सो आज की इस वीडियो के अंदर हम कवर अप करने वाले हैं एक नया topic that is who is a web developer. एक web developer कौन होता है और एक web developer का काम क्या होता है, इसके बारे में जो है आज की इस वीडियो के अंदर हम जो है कवर अप करने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं। सो web developer बेसिकली हमारे पास में दो टाइप के होते हैं। पहला आता है front end development. Front end developer क्या होता है? फ्रंट एंड डेवलपर वो होते हैं जो कि हमारी जो मेन वेबसाइट है जिसको यूज़र यूज़ करते हैं, वो होता है हमारा फ्रंट एंड डेवलपर। अब let's say हमें हमने जो है हमारी एक वेबसाइट क्रिएट की, उसके ऊपर हमने काफ़ी अच्छी इमेजेस डाली, काफ़ी अच्छा हमने टेक्स्ट डाला, राइट, बटन्स वगैरह काफ़ी अच्छी चीज़ें डाली। वो चीज़ें जो डिज़ाइन करता है उसे हम बोलते हैं web front end developer, right. अच्छा, अब फ्रंट एंड डेवलपर का काम कुछ और भी होता है, जैसे कि वो जो है वेबसाइट डिज़ाइन भी करता है और वेबसाइट के ऊपर क्या कंटेंट होना चाहिए ये सब भी उसको देखना होता है कि क्योंकि इसमें क्या है, आपके पास में आपकी अगर वेबसाइट के ऊपर जो है बाउंस रेट बढ़ जाता है, बाउंस रेट बेसिकली होता है कि यूज़र आपकी वेबसाइट पे आया, उसने आपकी वेबसाइट को देखा लेकिन उसको उतना इंटरैक्टिव नहीं हुआ, तो उसने क्या किया, आपकी वेबसाइट बंद किया और चला गया, राइट। तो फ्रंट एंड डेवलपर का काम ये भी होता है कि वो क्या करता है, आपका जो बाउंस रेट है वो कम करता है और आपकी वेबसाइट के थीम को जो है काफ़ी अमेजिंग बना देता है कि देखकर ही हमें जो है अच्छा लगता है कि हाँ ये फ्रंट जो अपना यूआई है, जिसे हम यूआई भी बोलते हैं, user interface, right, that is also called front end development. अब एज एन एग्जांपल दिखाऊं तो हम चलते हैं सीधा हमारी वेबसाइट पे, टीजम अकेडमी की वेबसाइट पे। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो ये है हमारी वेबसाइट और यहाँ पर अगर आप देखें तो ये जो हमारी थीम है पूरी की पूरी, इसे हम बोलते हैं फ्रंट एंड डेवलपमेंट, राइट। अब यहाँ पर देखें तो हमारे पास में सारी की सारी चीज़ें जो दिख रही हैं, जो लाइक कोई कलर्स हैं, राइट, हमारे पास में हमने कुछ फॉन्ट्स डाले हैं, जो कुछ भी बटन्स हैं, जो भी चीज़ें हम यूज़ कर पा रहे हैं, कुछ हम क्लिक कर रहे हैं तो कुछ लाइक हमने किसी बटन पे क्लिक किया, कोई पॉपअप ओपन हो रहा है, हम किसी बटन पे क्लिक कर रहे हैं, हम डिफरेंट डिफरेंट पेजेस पे जा रहे हैं, राइट। सो ये सारी चीज़ें कहाँ पर आती हैं, फ्रंट एंड डेवलपमेंट के अंडर में आती हैं। सो ये होता है फ्रंट एंड डेवलपमेंट। फिर नेक्स्ट आता है हमारा बैक एंड डेवलपमेंट। अब बैक एंड डेवलपमेंट का क्या काम होता है? बेसिकली बैक एंड डेवलपमेंट में हमारा तब काम आता है लेट्स से अब हमारे पास में हमारी वेबसाइट है, राइट, लेकिन अब हमें चाहिए कि हमको एक आ, हमारी वेबसाइट के ऊपर अब हर बार मैं कोडिंग नहीं चेंज कर सकता। मुझे क्या करना है, मेरा हर मंथ में कुछ ना कुछ मेरी वेबसाइट पे चेंजेस चाहिए, लेकिन मैं हर बार कोडिंग चेंज करने नहीं बैठ सकता। तो मैं क्या करता हूँ, बैक एंड अपना एक अलग से रेडी करता हूँ, हमारा एक एडमिन पैनल रेडी करते हैं। फिर उसके ऊपर क्या करते हैं हम, अगर एडमिन पैनल के ऊपर कुछ चेंजेस करते हैं तो वो जो है डेटाबेस में चेंजेस होते हैं, और डेटाबेस के अंदर जब चेंजेस होंगे तो हमारा जो फ्रंट एंड है उसके ऊपर ऑटोमेटिक चेंजेस होते हैं। So that is called back end development. So अगर आपका जो है इंटरेस्ट ऐसी चीज़ों में है जो कि आपको वेबसाइट्स बनाना अच्छा लगता है, आपको जो यूआई डिज़ाइंस बनाना अच्छा लगता है, तो आप फ्रंट एंड डेवलपमेंट में जा सकते हैं। लेकिन अगर आपका जो है फ्रंट एंड डेवलपमेंट में आप नहीं जाना चाहते और आपको क्रड सिस्टम यानी कि क्रिएट, रीड, अपडेट और डिलीट, यानी कि क्रड सिस्टम जिसे हम बोलते हैं, यानी कि किसी डेटाबेस के अंदर चेंजेस करना, वो भी आपका पहले एक यूआई डिज़ाइन रेडी होता है, देन उसके अंदर आप जो है एक फॉर्म रेडी करते हो, तो उससे क्या होता है, हमारा जो बैकएंड है, हमारा जो डेटाबेस है, वो अपडेशन होते हैं, ठीक है। उससे जो अगर आपको उसमें इंटरेस्ट है कि मैंने कुछ भी किया तो डायनामिकली सारी चीज़ें हो रही हैं, तो आप जा सकते हैं बैक एंड डेवलपमेंट के अंदर। अब एज एन एग्जांपल देखें, सो अभी हमारे पास में हमारी ये वेबसाइट है। अब यहाँ पर हमारे पास में काफ़ी सारे कोर्सेज लिस्टेड हैं। अब हमें जो है, अगर हमें बहुत सारे कोर्सेज हैं, अब यहाँ पर हर बार अगर हमें कोई कोर्स को हटाना है या कोई नया कोर्स डालना है तो हम यहाँ पर जो है कोडिंग चेंज नहीं करते। हम क्या करते हैं, हमारा पीछे एक बैकएंड है, वहाँ पर हम चेंजेस करते हैं, तो वहाँ पे क्या होता है, हमारा यहाँ सामने जो फ्रंट एंड के ऊपर हमारी जो मेन वेबसाइट है, इसके ऊपर ऑटोमेटिक चेंजेस हो जाते हैं, राइट। सो इसे बोलते हैं बैक एंड डेवलपमेंट। और इसके अंदर आप क्या करते हो, हमारे पास में एक एडमिन पैनल होता है और उसके ऊपर आप चेंजेस करते हैं, तब आपका फ्रंट एंड के अंदर जाके चेंजेस ऑटोमेटिकली हो जाते हैं। सो इसे कहते हैं बैक एंड डेवलपमेंट, जिसके अंदर आप जो है इस टाइप से डायनेमिकली डेटा जो है अपडेट करते हैं। अच्छा, अब आपको यूआई डिजाइन बनाने में मज़ा आता है, क्रड सिस्टम करने में भी मज़ा आता है, और डेटा डायनेमिकली चेंज हो रहा है इसमें मज़ा आता है, तो आप फिर बन सकते हैं एक फुल स्टैक web developer. अब एक फुल स्टैक web developer का क्या काम होता है? देखिए, फुल स्टैक web developer का काम ये होता है कि उसको फ्रंट एंड भी वही देखता है एंड बैक एंड भी वही देखता है, राइट। यानी कि हमारा जो मेन वेबसाइट है, जो हमारा मेन यूआई है, वो भी वही देख रहा है कि किस टाइप का उसका फ्रंट एंड होना चाहिए, बाउंस रेट किस टाइप से कम होगा, किस टाइप की डिज़ाइनिंग वहाँ पे होगी, किस टाइप के फॉन्ट्स वहाँ पे यूज़ किए जाएंगे, सारी चीज़ें, ठीक है। और same with the back end, और वो बैक एंड के साथ भी करता है। जो फुल स्टैक web developer होता है वो बैक एंड डेवलपमेंट भी करता है। वो जितनी भी चीज़ें फ्रंट एंड में अपडेट होनी है वो सारे के सारे डेटाबेस के साथ में भी वही कम्युनिकेट करता है, राइट। सारी चीज़ें जो है जो करता है, जो फ्रंट एंड भी देखता है, जो बैक एंड भी देखता है, उसे हम बोलते हैं back end, sorry full stack web developer, right. So ये होता है दो तीनों के बीच का डिफरेंस कि फ्रंट एंड डेवलपमेंट क्या होता है, बैक एंड डेवलपमेंट क्या होता है और फुल स्टैक web developer क्या होता है। सो आई होप कि आपको समझ में आया होगा। अच्छा, और अगर आपको जो है कोर्स करना है फुल स्टैक web developer का, तो यहाँ पर हमारे पास में एक लाइव बैच आ रहा है फुल स्टैक web developer का, जो कि फिफ्थ मार्च को स्टार्ट होने वाला है। सो आप जो है अगर आपको इसके बारे में डिटेल्स चाहिए तो नीचे आपको जो कॉल जो नंबर है दिख रहे हैं, कॉलिंग नंबर, इन पे आप कॉल कर सकते हैं या फिर नीचे व्हाट्सअप नंबर्स पे जाकर आप जो है मैसेज कर सकते हैं, तो आपको सारी डिटेल्स वहाँ पे मिल जाएगी, राइट। और आप जो है लाइव बैच के अंदर ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए, आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।